ऐसे ही। तो चलो देखो, आप लोग नहीं आए उस दिन, नहीं आए कोई बात नहीं, मैं आप लोगों को आज बता देती हूँ। हम लोग कोई डेमो क्लास नहीं कर रहे हैं आज। डेमो दो तरह का होता है, एक मेरे एंगल से, एक आपके एंगल से। मेरे एंगल से ये है कि मैं यहाँ पे आज पढ़ाना शुरू करूँगी जैसा मैं हिंदी पढ़ाती हूँ। डेमो उसी दिन दिया था, उसी दिन बातें की थी। तो आप लोगों के लिए डेमो डेमो हो सकता है आज, तो आप लोग ये देखिएगा कि मैडम कैसे पढ़ा रही हैं। पर मैं बता रही हूँ आज मैं यहाँ पर सिर्फ डायरेक्ट टॉपिक पढ़ाना शुरू करूँगी, जो टॉपिक होगा उसको, ठीक है। तो आप लोग आ, कुछ रफ कॉपी अपने साथ रखिए। तो पहले बता देती हूँ आपको, कुछ इस तरह की सीट मेरे यहाँ पे मिलेंगी। जैसे ये पूरी खाली है, इसमें कुछ लिखा हुआ है, कुछ खाली है, इस तरह से कुछ लिखा हुआ है, फिर खाली है, इस तरह की सीट आपको मिलेगी। ये जब आप एडमिशन लेते हैं आपको नोटबुक भी मिलती है, वो भी ऐसे ही आधी अधूरी होती है। और थोड़ा सा आप लोगों को बता दूं, मार्केट में आ, कहते हैं ना जैसे चोरी करके बेचते हैं ना, तो आधी अधूरी भी बिक रही है और डेढ़ सौ रुपये में बिक रही है। मुझे कल ही पता चला, मुझे देख के बड़ी हंसी आई कि वो बेचने वाला और लेने वाला दोनों ही बेवकूफ़ हैं। मतलब क्या देख के लेते हैं। ये मैंने बनाई हुई है क्लास के लिए, तो क्लास नोट्स के नाम से बिक रही है ये आधी अधूरी, है ना। तो अब ये ऐसे क्यों दी है, ये आप लोगों को सीट मिलेगी अभी। तो ये ऐसे है कि इसमें कुछ चीज़ें हम यहाँ पर जैसे मान लो स्वर के बारे में पढ़ रहे हैं, स्वर की मात्रा पढ़ रहे हैं, लेकिन कुछ पॉइंट जो यहाँ लिखा हुआ है ये वो पॉइंट है जो सिर्फ आपको समझाना है, लिखवाना नहीं है, पर आपके पास होना चाहिए। तो मैंने खुद लिख दिया इस समय को बचाने के लिए, क्योंकि देखिए अगर हर एक चीज़ ए टू जेड अगर मैं आप लोगों को हिंदी में लिखवाऊंगी तो हमारा ये बैच कम से कम पाँच छः महीने तक चला जाएगा। तो समय बचाने के लिए, हाँ दे दूँ, तो समय बचाने के लिए मैंने ये कुछ ऐसा यहाँ पर दिया हुआ है। तो आज हम शुरुआत करेंगे बिल्कुल वर्णमाला से ही, और जब तक आप लोगों के पास ये सीट आ रही है तब तक मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन लिख रही हूँ। आप लोग मुझे बताइएगा, सभी लोगों को बताना है, ऑनलाइन में जो छात्र हैं वो भी इसका आंसर बताएंगे। प्रश्न है आपका, लिपि चिन्हों के व्यवस्थित क्रम को कहते हैं। यह प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया था। आंसर है इसका ए ऑप्शन में दिया है आपको वर्ण, बी ऑप्शन में दिया है शब्द, सी ऑप्शन में दिया है आपको वर्णमाला और डी ऑप्शन में दिया है ध्वनि।
आंसर बताइए। प्रश्न है आपका, लिपि चिन्हों के व्यवस्थित क्रम को कहते हैं वर्ण, शब्द, वर्णमाला या ध्वनि। आंसर बताइए, क्या कहेंगे? वर्णमाला पक्का? ध्यान दीजिएगा, ऐसे ही मत तुक्का लगा देना, एक ने बोला है। पहला ऑप्शन कितने लोग पहले ऑप्शन में, ए ऑप्शन में कोई नहीं, और YouTube पर यहाँ पर भी सब लोग आ, कुछ लोगों का आंसर सी आ रहा है, कुछ लोग डी भी आंसर बता रहे हैं। अच्छा, आप कह रहे हैं शब्द, तो देखो आंसर तो आपका ना यहाँ पर वर्णमाला ही है, ठीक है, सी आंसर है। अब ये जो क्वेश्चन आपका आया है, ये क्वेश्चन यानी लिपि चिन्ह, ये पहली बार आया लास्ट में। अब दे दो भाई जल्दी से, अब छोड़ो, अब डिस्टर्ब मत करो, अब पढ़ने दो, पढ़ाने दो। पिक्चर क्या हुआ, साउंड नहीं, पिक्चर नहीं आ रही है, देखो जरा चेक करो साउंड में क्या प्रॉब्लम आ रही है। साउंड नहीं आ रहा क्या? आप लोगों को तो आ रही है आवाज़ सामने, इन लोगों के लिए देख लो जरा, चेक कर लो, आ रही है साउंड, नहीं आ रही है, ठीक है। तो आ, अब देखो ये वाला जो प्रश्न आया था, ये प्रश्न आपके लास्ट 2020 तो जीरो ही है हम लोगों के लिए ना, तो पिछली साल माने 2019 में ये प्रश्न आपका आया था। तो आ, इससे पहले ये प्रश्न आपका आता था कि वर्णों के व्यवस्थित क्रम को, ये लिपि चिन्ह हटा के यहाँ पे क्या दिया हुआ था, वर्ण दिया हुआ था। तो आप ध्यान दीजिएगा, मैंने यहाँ पर ये इसलिए लिया है पहले कि हम ये पढ़ेंगे कि जब आप पढ़ने चलते हो यानी पढ़ने जाते हो किसी भी चीज़ को, तो आपको हर एक चीज़ पता होना चाहिए। ये प्रश्न बहुत सारे छात्रों ने ये गलत किया था, अब तो फिर भी आप लोगों ने प्रीवियस क्वेश्चन पेपर पढ़े तो इसका आंसर आपको पता चल गया, अदरवाइज इसका आंसर ही बच्चे करने में परेशान हो गए थे कि क्या करें, ये नई चीज़ यानी लिपि चिन्ह जो शब्द है ये नया कहाँ से आ गया, इससे पहले नहीं आया था। लेकिन जिन्होंने इस भाषा को या इस सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, समझा होगा, तो वो आसानी से इसका आंसर कराए। और कुछ लोग तुक्का मारी आए, चलो जी व्यवस्थित क्रम है इस वाले को देख के। कभी कभी छात्र हमारे बड़े अच्छे तरीके से पढ़ते हैं, कुछ तो मिल रहा है, इतना मिल रहा है, ना जाने सही सही हो जाए। तो तो इस तरह से कुछ लोगों के आंसर सही हुए और कुछ लोग इसको गलत करके आए और कुछ लोग इसको छोड़ आए। तो देखो आप समझो, यहाँ पर मैं बता रही हूँ, आपको एक बात समझनी होगी। हमने यहाँ पे एक बात कही है लिपि चिन्ह, मैं यहाँ पे थोड़ा सा अलग आपको समझाती हूँ। जब हम बात करते हैं वर्णमाला की, वर्णमाला की जब हम परिभाषा पढ़ते हैं तो हमको यहाँ पे बताया जा, जाता है कि वर्णों के व्यवस्थित क्रम को, ठीक है। जब वर्णों के व्यवस्थित क्रम की बात आती है तो दिमाग में पहला सवाल उठता है कि ये जो शब्द आया है वर्ण, ये क्या है, यानी हमको जो मिला है ये वर्ण, ये वर्ण होता क्या है, तभी तो हम इसके क्रम की बात करेंगे कि क्रम व्यवस्थित है या अव्यवस्थित है, वो तो बाद की बात है। पर पहले हम यहाँ देखेंगे कि हम पढ़ किस रहे हैं, किस चीज़ को, वर्ण को। तो वर्ण के साथ ही एक और शब्द आता है ध्वनि। आप लोगों ने देखा होगा, देखिए ध्यान दीजिएगा, जो आपको पहला खाली पेज मिला हुआ है उस पर आपको अपनी मर्जी से उतारना है। अभी यहाँ मैं कुछ चीज़ें आपको समझाऊंगी, आपका मन करे उतारना, नहीं मन करे मत उतारना, ठीक है, या आपको अपनी मर्जी से उतारना है इस पर। तो यहाँ पर ये दो शब्द बता रही हूँ, इसके साथ ही आपका प्रश्न यहाँ से बनता है। पहला प्रश्न तो यही बना सीधा, वर्णमाला की परिभाषा, ठीक है। दूसरा आपका बनता है वर्ण। अब आपसे पूछा जाता है वर्ण का दूसरा नाम क्या है, ये प्रश्न भी आपने देखा होगा। तो ऑप्शन में आपका दिया रहता है ध्वनि, और कई बार ऐसा आता है कि ध्वनि को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो वो आ जाएगा वर्ण। तो ये दोनों चीज़ें आपको पता है। एक नए तरीके से इसका प्रश्न क्या होता है, यहाँ पर जो बनता है वो ये बनता है कि अब ये वर्ण और ध्वनि जब दोनों ही एक है तो इनके अलग अलग इनको क्यों दिया गया है, इनमें क्या अंतर हो सकता है। हम ये भी पूछ सकते हैं कि भाई वर्ण और ध्वनि में क्या अंतर है, तो कोई बताना चाहेगा क्या अंतर है वर्ण और ध्वनि में, या दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची है?
ध्वनि का लिखित रूप है।
हम्म, यही कहना चाह रहे थे आप? चलिए बिल्कुल सही बात है। आपको ये बात ध्यान रखना है कि ये जो वर्ण है, ये जो ध्वनि है हमारी, उसका लिखित रूप है, और जो ध्वनि है, ध्वनि हम उस आवाज़ को कहते हैं जिसे हम सुनते हैं। तो अब हम ये कह सकते हैं कि जब हमने भाषा का निर्माण किया, अब हम बात करते हैं, एक मिनट के लिए चलते हैं बिल्कुल तब जब मनुष्य हमारा जानता ही नहीं था बोलना, आदि मानव की तरह था। वो क्या करता था, इशारों से एक दूसरे की बात समझता था, एक दूसरे को बात समझाता था। फिर उसको ऐसी आवश्यकता लगी कि मैं जो सोचता हूँ वो मेरी बात को कोई और भी समझे, और सिर्फ कोई और सामने वाला ही ना समझे, मेरे जाने के बाद भी कोई समझे। तो उसे आवश्यकता हुई कि मैं कुछ ऐसा क्रिएट करूँ जिससे मेरे जाने के बाद भी मेरे बच्चे बाकी मेरे विचारों को समझ सके। तो हम कह सकते हैं कि हमें जो नीड आई एक भाषा की, वो वहीं से आई। तो मनुष्य ने ये सोचा। फिर उसके बाद उसने कुछ चीज़ों को ईजाद किया, जैसे कहते हैं आवाज़, जिन आवाज़ों को हमने नाम दे दिया कि ये ध्वनि है। तो हम ये कहते हैं, अगर हम जब भाषा के एकदम सबसे नीचे निम्न इकाई पर आते हैं कि ध्वनि एक ऐसी, ऐसा आवाज़ या ऐसा साउंड है या ऐसी आवाज़ है जिसके टुकड़े नहीं कर सकते और ज़्यादा इसे तोड़ नहीं सकते। कहने का मतलब ये होता है। तो देखो ये वाली बात हम लोगों को कहीं पल्ले ही नहीं पड़ती, टुकड़े करना ना करना, ये सारी चीज़ें सिर्फ ये समझाने का एक तरीका है। हम इसे कैसे समझ सकते हैं कि जैसे मान लो अगर मैंने ये एक वर्ण आपके सामने लिखा, मैं आपसे कहूँ कि इसका उच्चारण करो, तो क्या उच्चारण करोगे?
अ, ठीक है। अगर मैं ये कहूँ कि इसका उच्चारण करो, देखो शर्म नहीं करनी है बिल्कुल भी, बोलना है। और जो ऑनलाइन में है वो लोग तो अकेले बैठे हुए हैं तो वो तो जोर से चिल्लाइए, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे? क। तो ये जो हम बोल रहे हैं ना, क, अ, ई, उ, ये इस तरह से जो हम उच्चारण कर रहे हैं, यही वो ध्वनि है जिसे हम कह सकते हैं कि हम और नहीं तोड़ सकते। ये जो हमारे सामने एक ध्वनि आई, इसको हम तोड़ सकते हैं, समझ रहे हो ना, इसको तोड़ सकते हैं। इस अ को नहीं तोड़ सकते, लेकिन इस क को तोड़ सकते हैं। कैसे तोड़ सकते हैं? इसको तोड़ सकते हैं हम इसमें और इसमें, ठीक है, इन दो में। तो अब एक बात यहाँ पे अभी समझ के चलना, मैं अभी कुछ पढ़ा नहीं रही हूँ, सिर्फ आपको यहाँ से ना लेके चल रही हूँ उस बेस पे। और ये वाली चीज़ें ना आपको अंतिम जब आप संधि तक करेंगे ना और प्रत्यय करेंगे, वहाँ तक आपको ये चीज़ें सामने आएंगी। तो इसलिए ध्यान रखना, अभी से रिलैक्स होके बैठिए, इस बात की चिंता मत करिए कि आप लोगों का नोट्स बनेगा कि नहीं बनेगा। अरे भाई बैठ जाना, तुम शुरू से बहस करते आए हो, प्यार से बिठा लो उनको। हाँ चलो उधर खिसक जाओ, आगे लिखने के लिए नहीं है ना, इसलिए कोई बात नहीं। इसे मैं इसको अच्छे से जानती हूँ, ये शुरू से ही इसको चाहिए फैल फैल जगह, उतना मोटा नहीं है, है ना, उतना मोटा नहीं है, उतना मोटा होता तो पता नहीं फिर कितने जगह लेके बैठता। हाँ चलो, तो यहाँ पर देखो बात ध्यान देना, हम लोग यहाँ पे जैसे पढ़ रहे हैं, आप अपने दिमाग पे बिल्कुल भी स्ट्रेस लेके मत बैठिए। मुझे आप सब लोगों के चेहरे पे ना सब बाहर दिखाई दे रहा है, हिंदी पढ़ने आए पता नहीं क्या, कुछ नहीं, अरे कोई सा भी ऐसा ही हो, क्यों टेंशन ले रहे हो आप हिंदी के लिए? देखो मैं आपको एक बात बताती हूँ, आप अपने 24 घंटे में से ना ये डेढ़ घंटा जो मेरे साथ आप यहाँ पे हो, ये डेढ़ घंटा और घर जाके आधा घंटा, बस इतना आप रख लीजिए हिंदी के लिए। आधा घंटा रखने, अगर घर पे आधा घंटा रखने वाले हैं ना तो उससे आप टॉप करने वाले हैं। अगर यहाँ आप डेढ़ घंटा ही रखने वाले हैं तो आपका आ, मतलब मार्क्स ऊपर ही रहेंगे, टॉप में ही रहेंगे। मेरा टारगेट हमेशा रहता है हंड्रेड परसेंट। मैं आप लोगों से यही कहती हूँ कि हंड्रेड परसेंट को मतलब देखो कि मुझे हंड्रेड परसेंट चाहिए। जब आप लोग करते हो ना एग्ज़ाम, और अगर वहाँ पे मुझे आके कहोगे ना मैडम मेरे चालीस में से ना अड़तीस ठीक हो गए, तो मैं ये नहीं कहूँगी शाबाश बेटा बहुत अच्छा किया, मैं कहूँगी दो कैसे गलत हुए, पहले तो ये बताओ कहाँ गलत हुए दो, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, इसलिए रिलैक्स होके बैठना है। और अभी जो चीज़ बता रही हूँ उसको देखो ध्यान से। आ, एक बात और याद रखना, जब हम हिंदी यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं, हिंदी भाषा के बारे में आपको एक बात बताती हूँ। ये इसे हम कहते हैं, ये देवनागरी लिपि से, इसकी लिपि की बात करें, वही बात हम करने जा रहे हैं, बस एक कदम पहले आपको बता रही हूँ। लिपि, अगर हम अपनी भाषा की बात करें देवनागरी लिपि, और देवनागरी लिपि के बारे में एक विशेषता कही गई है कि ये वैज्ञानिक लिपि है। और वैज्ञानिक शब्द का, भाई ये साउंड वाला फोन मुझे मत दो, ये लो, रखो तुम अपने पास ही, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। मेरे ऑनलाइन वाले जो छात्र हैं वो समझदार हैं और वो मुझे सुनेंगे। अब मैं उन लोगों से बाद में बात करूंगी, है ना। तो यहाँ पे मैं आपको क्या बता रही थी, भूल गई। देखो ये होता है डिस्टर्बेंस। हाँ, देवनागरी लिपि की मैं बात कर रही थी। तो जो देवनागरी लिपि वो क्या है, वैज्ञानिक। अब शब्द से समझना, वैज्ञानिक शब्द किससे बना है, विज्ञान से। विज्ञान में एक प्रत्यय जोड़ा हमने तो विज्ञान से बना। विज्ञान क्या होता है, विज्ञान होता है जिसे समझा जाए, जिसे प्रैक्टिकल किया जाए। तो जब हमारी लिपि प्रैक्टिकल करी, करी जा रही है तो हम यहाँ पे प्रैक्टिकल करेंगे, हम रटेंगे क्यों? तो देखो करते हैं प्रैक्टिकल। मैंने आपको इस ध्वनि के बारे में बताया कि हम जिस ध्वनि की बात करते हैं वो तोड़ी नहीं जाती। तो जब ये तोड़ी नहीं जाती तो यहाँ पे हमने देखा हम इसका उच्चारण करेंगे, इसको नहीं तोड़ सकते। लेकिन यहाँ पे एक ध्वनि और मैंने लिखी है आपको और ये बताया कि इसको तोड़ा जा सकता है, और कहाँ तोड़ा जा सकता है, कैसे, तो क और अ में तोड़ा जा सकता है। लेकिन ध्यान रखिएगा, अभी हमें पता चलेगा हम इसका उच्चारण कर ही नहीं सकते। जब हम इसका उच्चारण कर ही नहीं सकते, इसीलिए मैंने वो आपको ऐसे लिख कर दे दिया था। तो थोड़ी थोड़ी आपकी भूमिका यहाँ पर अब ये बनती है, इसका मतलब हमें इन सारी चीज़ों को भी समझ के चलना पड़ेगा। तो आपको कुल मिला के ये वाली बात समझ में आई कि जब हम कोई एक छोटा सा साउंड, छोटी सी आवाज़ जो निकाल रहे हैं, उसको हम क्या कह रहे हैं, ध्वनि कह रहे हैं। और यही हो गया मौखिक रूप, जो मुंह से बोला जा रहा है, जिसे हम सिर्फ सुन पा रहे हैं, मुंह से बोल पा रहे हैं, आंख से नहीं देख पा रहे, वो हो गई हमारी ध्वनि। और उसी ध्वनि को जब हमने लिख दिया, जब आंख से देखने की प्रोसेस कर दी, यानी हमने जब उच्चारण किया अ ई उ, तो हमने इस अ को ऐसा आकार दे दिया कि हम इसको क्या कहेंगे, अ कहेंगे, और इसको हमने ये आकार दे दिया ई, इसको क्या कहेंगे, ई कहेंगे। तो ये जो हमने इसको आकार दे दिया, इसी आकार को हमने नाम दिया कि ये क्या है, वर्ण। तो ध्वनि का ये लिखित रूप हो गया। तो इस तरह से हमारे वर्ण और ध्वनि एक दूसरे के पर्यायवाची हो जाते हैं, और यानी वर्ण को ध्वनि और ध्वनि को वर्ण ही कहते हैं। और आपके एग्जाम में ये दो क्वेश्चन हमेशा आते हैं, ठीक। अब इसके बाद हम बात करेंगे, ये जो हमने यहाँ पर लिखा, इसको अ, इसको ई, या जैसे हम उ बोलते हैं इसको उ, तो ये जो तरीका है हमारा लिखने का, इस तरीके को, इस शैली को ही हम क्या कहते हैं, लिपि कहते हैं। क्या कहेंगे, लिपि, ठीक है। इस तरीके को, अब एक चीज और समझ लो, थोड़ी थोड़ी बात समझ में आई ये तरीका। अब मैं आपको इसको पूरी तरह से समझाती हूँ। ये तो हमने बात की हिंदी की, जैसे मान लो हम बात करते हैं अंग्रेजी भाषा की, तो अंग्रेजी भाषा में अगर मैं आपसे कहूँ कि साउंड है ए, तो आप कैसे लिखेंगे? जैसे हम हिंदी में तो लिखते हैं कैसे, ए को इस तरह से लिखते हैं ना, लेकिन अगर मान लो ए ही शब्द हम साउंड जो ले रहे हैं, इसे देखें तो अंग्रेजी में हम ऐसे लिखते हैं या फिर ऐसे लिखते हैं, ठीक है, एक स्मॉल है एक कैपिटल। तो ये जो हमने यहाँ पे लिखा ये हो गया ए। अगर हमें बी लिखने को आए तो बी ऐसे लिखते हैं।
तो अब आप यहाँ पे यही समझिए कि जैसे हमने इसको इस आकृति में लिखा तो इसको हम नाम देते हैं कि ये कौन सी लिपि लिपि है, रोमन लिपि। तो ये रोमन तरीका है इसको लिखने का। और जब हम इसको लिख रहे हैं, ये तरीका क्या है, देवनागरी है। तो ये लिपि है, इसको कहा गया है लिपि। इधर आ जाइएगा ना, तो इसको कहा गया है क्या, लिपि। तो अब ये बात आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि यानी जो हमारी लिखने की शैली है उसी को हम क्या कहते हैं, लिपि कहते हैं। तो अब ये बात समझिए कि अगर ये जो दिया है ये एक तरीके से निशान ही तो है, एक चिन्ह ही तो है। अगर हम बात करें अ, अ ध्वनि जो हम निकाल रहे हैं, एक प्रकार का चिन्ह ही तो है। तो अगर हम इसको लिपि चिन्ह कर दें तो ये वर्ण का दूसरा नाम हो गया ना। बस अब ये वाली चीज़ अगर आपने समझी होती, पहले पढ़ी होती, तो आराम से जो आपको ये प्रश्न यहाँ पर दिया गया था, जो हमने यहाँ पे प्रश्न लिया था, ये लिपि चिन्ह, तो आराम से आपको हो गया था कि यानी ये जो लिपि चिन्ह जो यहाँ पर शब्द दिया हुआ है इसका मतलब क्या है, वर्ण। और जो आराम से इस बात को समझ लेगा वो पूरे कॉन्फिडेंस से इसका आंसर दे के आएगा। और ये बात जो मैंने आपको समझाई, हो सकता है हमें पाँच मिनट या दस मिनट लगी हो इस बात को समझने के लिए, लेकिन आप मरते दम तक नहीं भूलेंगे। कोई है आप में ऐसा जो भूल जाएगा? नहीं मैडम मैं तो भूल जाऊंगा दो महीने बाद ही। मुझे नहीं लगता कि नहीं आप इस तरह से भूलेंगे, क्योंकि अब आपको पेपर तक नहीं, मैं सच बता रही हूँ, एक छोटी सी बात है, ये छोटी सी बात है जो मैंने आपको तरीका समझाया कि इस तरह से आपका लिपि और इसे लिपि चिन्ह करेंगे, इसी के आधार पर आप आने वाले और जो पॉइंट होंगे उनको भी सीखते जाएंगे। ये तरीका है। देखो मैं थोड़ा सा कोशिश कर रही हूँ आपको एक ही प्रश्न पर, एक ही शब्द पर अपनी डेमो देने का, क्योंकि मुझे पता है कि डेमो आप लोग भी ले रहे हो और ऑनलाइन वाले भी डेमो ले रहे हैं, मैडम का तरीका क्या है पढ़ाने का। तो देखो यही चीज़ मैं बता रही हूँ यहाँ पे, ये तरीका है मेरा समझाने का, याद कराने का। आप इस चीज़ को अच्छी तरह से समझ गए और मुझे उम्मीद है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, एक चीज़ इसमें ना उतार लीजिए थोड़ी सी, जो मैंने कहा ना अपनी मर्जी से लिखना है, अपनी मर्जी से जहाँ पे लिखना है वहाँ पे बस ये लिख लीजिए। ये तो इसको ऐसे बराबर चिन्ह लगाकर आप लिख लीजिए, मैं इसे थोड़ा सा सुधरवा देती हूँ। आपको राइटिंग कैसे करनी है इसमें, यहाँ पर जहाँ हमने वर्ण लिखा है इसके नीचे यहाँ पर लिख लीजिए इसको ध्वनि का, इसे और भी हटाइए, इसमें आप लिखिए वर्ण और ध्वनि को ऐसे इक्वल करके लिखिए, और वर्ण के नीचे आपको लिखनी है एक लाइन, ध्वनि का लिखित रूप।
ठीक है, वर्ण क्या है? ध्वनि का लिखित रूप। और ध्वनि के आगे लिखिए वर्ण का मौखिक रूप। ठीक है, वर्ण का मौखिक रूप। क्या बात कर रहे हो? दोबारा लिख लो तो प्रैक्टिस हो जाएगी। ज़्यादा लिख दोगे तो हाथ घिस जाएगा क्या? पेन घिस जाएगा, कोई बात नहीं, ले लेना हमारे पास है। हाँ मुझे पता है लिखा हुआ है, तभी तो मैं कह रही हूँ हाथ घिस जाएगा क्या? सामने बैठे हो तो लिखो ना। रफ कॉपी ले लो, कोई बगल वाला इनको रफ कॉपी दे दो। सामने बैठोगे तो पेन चलाना पड़ेगा। हाँ ठीक है। देखो आदत कैसे बनती है, आप लोग मुझसे ये पूछते हो कि मैम हमारा स्पेलिंग कैसे ठीक हो। वो किसी भी, आप चाहे किसी भी भाषा की बात करें, अंग्रेजी की बात करें या हिंदी की बात करें, आप आलस तो करते हो लिखने का और फिर कहते हो कि हमारी स्पेलिंग भी ठीक हो जाए। अरे ऐसे नहीं होती, ठीक है। जब तक आप उस चीज़ का अभ्यास नहीं करेंगे ना और बार बार प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तब तक आप उस चीज़ को अपना नहीं बना सकते। देखो कोई भी चीज़ है, मान लो आपके दोस्त हैं, आज जितने भी लोग आए, अगर आप लोग आज आए हो, आज सब लोग आपके लिए अनजान हैं। अब आप यही तीन महीने तक आप ऐसे ही क्लास में बैठे और सिर्फ बातें, मतलब कुछ भी मत बोलिए, नाम भी मत पूछिए, बस आपको शकल तो याद हो जाएगी रोज देख देख के, है ना। और अगर एक साल बाद भी कहीं मिलेंगे तो कहेंगे देखो वो जो लड़का है ना वो हमारा क्लासमेट था, याद रहेगी ना, याद रहेगी ना। तो तो बताइए, जब आप सिर्फ एक देख कर किसी को याद रख सकते हैं तो अगर उसको लिख लिया तो वो तो आपके लिए अमर हो जाएगा ना। तो याद रखिए, ठीक। उतार लिया ये, चलो। आ, अब इसके साथ, इसके बाद आपको एक लाइन और लिखनी है, उसको थोड़ा सा इस तरह से करके लिखिए। हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी लिपि है। हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी लिपि है। हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी लिपि है। चलिए ये आपका पूरा हो गया। अब इसके बाद हम बात करते हैं, फिर से आते हैं जो हमने एक शब्द लिया था वर्ण। अब अगर हम वर्ण की बात करें तो वर्ण हमारे कितने प्रकार के होते हैं, बताइए कितने प्रकार के होते हैं वर्ण?
दो तीन होते हैं
प्रशांत, ये इस पे नेट कनेक्ट करके और Youtube चला के देना। तो कितना बता रहे हो, तीन? हाँ
दो ही होते हैं।
तुम शांत बैठो, बाकी लोग बताओ कितने वर्ण होते हैं। देखो अभी तो पढ़ना है दो, है ना, जब तक अभी तीन नहीं, तीन आप ऐसे पढ़ेंगे, मैं बताती हूँ, तीन नहीं होते, दो होते हैं। अगर तीन आपने पढ़ लिया ना तो ना एक्स आपके एग्जाम में ना नंबर कट जाएंगे अभी, क्योंकि आपको दो ही करके पढ़ाए गए, रियल में होते तो तीन ही है। पर मैं यहाँ पे बताऊंगी, अभी हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं कितने होते हैं, मेरे साथ साथ बोलना है आपको, है ना। ये चीज़ आपको पता है, मैं कुछ नहीं बता रही हूँ आपको कि मैं आपको कुछ स्पेशल बता रही हूँ, ठीक है। तो कितने कौन कौन से होते हैं? स्वर और व्यंजन। खाना नहीं खा के आए लगता है। तो स्वर, स्वर किसको कहते हैं? वे वर्ण जो किसी की सहायता से नहीं बोले जाते, एक तो ये परिभाषा हो जाती है, या दूसरी होती है वे वर्ण जो स्वयं उच्चारित होते हैं, ठीक है। दो तरह की परिभाषा होती है। तो वो कौन कौन से हैं, हम जैसे देखते हैं अक्सर उनमें, तो वो हमारे कौन कौन से होते हैं। जैसे मान लो हम रखते हैं कि अ हो गया, अभी मैं इसमें सारे नहीं लूँगी, जैसे अ हो गया, ई हो गई, या फिर उ हो गया, या ए या ओ, ठीक है, इस तरह से ये हमारे क्या होते हैं जिनको हम इनका उच्चारण करें तो ए ई उ ए ओ उच्चारण हो रहा है आराम से। और व्यंजन कौन से वर्ण होते हैं? जो स्वर की सहायता से बोले जाते हैं, पहली परिभाषा। दूसरी परिभाषा क्या? जिनका जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से नहीं होता, जिनके उच्चारण के लिए किसकी मदद लेनी पड़ती है? स्वर की, ठीक है। तो उन्हें हम क्या कहते हैं? व्यंजन। तो बताइए मुझको कि आप लोगों ने कभी प्रैक्टिकल किया या ऐसे ही मान लिया कि बस किताबों में लिखा है मान लिया, मान लिया? हाँ, उच्चारण कभी प्रैक्टिकल करके देखा? अब देखो जिस चीज़ को आप ऐसे ही मान के चल लेते हो ना, फिर वो कभी समझ ही नहीं आती है। तो प्रैक्टिकल करो। आपने इसका उच्चारण किया, जैसे मान लो अगर मैं यहाँ पर लिखती हूँ ये व्यंजन वर्ण हमारे, अच्छा एक बात और बताना, आप लोग अभी तक पढ़ते आए हो, ये व्यंजन वर्ण की बात करें, ये हमारा व्यंजन वर्ण है, हम्म ठीक है, thank you. ये हमारा व्यंजन वर्ण है या नहीं? नहीं, व्यंजन वर्ण की बात कर रही हूं मैं, ना कि वर्ण की। ये वर्ण तो है लेकिन व्यंजन वर्ण नहीं है, यही बात समझ लीजिएगा। ये वर्ण तो है लेकिन व्यंजन वर्ण नहीं है, तो ये व्यंजन वर्ण होने के लिए क्या होगा? तो इसके नीचे हल लगाना पड़ेगा, ठीक है। इसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है छात्रों को, इवन ये नहीं, ये प्रॉब्लम हम अगर बात करें तो फर्स्ट क्लास से लेके हमारे जो इवन पीएचडी जो कर रहे हैं वो तक इसमें कंफ्यूज कर जाते हैं कि ये क्या चक्कर है, ये वाली चीज़ ना तो किताबें स्पष्ट इसकी व्याख्या करती। तो इस बात को यहाँ पे आज समझ लेना। मैंने अभी पहले बोला कि जब हमने ये नहीं लगाए थे तब हमने कहा कि ये वर्ण तो कहलाएंगे किंतु व्यंजन वर्ण नहीं कहलाएंगे। अब ये व्यंजन है, ठीक है। तो जब भी कभी बात आएगी व्यंजन की तो आपको हमेशा याद रखना पड़ेगा कि उनके नीचे हल लगाना पड़ेगा। हल लगे हुए वर्ण को हलंत कहते हैं। अभी लिखना नहीं, मैं लिखवाऊंगी आगे इसको। तो ये बात आपको समझ में आई कि यानी व्यंजन के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, नीचे हल लगाना पड़ेगा। अब इस हल का क्या मतलब है वो समझिए। इसका मतलब ये है कि जब हम इसके नीचे हल लगा देते हैं तो इसके अंदर जो भी स्वर था वो बाहर निकल गया। अब इसके अंदर कोई स्वर नहीं है, अब ये प्योर है, यानी इसका उच्चारण अब हम करके देखते हैं। तो बताइए इसका उच्चारण क्या होगा? गलत बोल रहे हो, आपको ध्यान देना है। इसका ख ग के बाद जो आप ये अ का साउंड ले रहे हैं ये मत निकालो, ये मत निकालो। अब बोलो, सबके सब प्रयास करो, ऑनलाइन वाले भी अपने अपने आप प्रयास करो। मजाक नहीं, मजाक नहीं कर रही, आराम से निकालने की कोशिश करो। अब आप अ खींच रहे हो तो आ को क्यों ला रहे हो बीच में? ये मान लो यहाँ जितने भी तेरह स्वर होते हैं कोई सा नहीं चलेगा, कोई सा नहीं, किसी का साउंड मत लो इसके साथ। अब करो फिर ए ई उ कुछ नहीं। तो आपको बेबसी लगी, आपको बेबसी लगी ना कि नहीं बोल पा रहे। अगर मैं आपसे कहूँ चलो ठीक है आ छोड़ो, इस ई के साथ, इसके साथ उच्चारण करो, ई नहीं भाई बड़ी ई है तो झटके से नहीं, की खी गी कर सकते हो ना। अगर मैं आपसे कहूँ चलो इसके साथ करो, देखो एक्स्ट्रा मत बोलो, जितना कह रही हूँ उतना। अगर मैं कहूँ इसके साथ तो के खे गे आप बोल सकते हो। तो यानी कहने का मतलब ये यहाँ हमें समझ में आया कि इसे स्वर की मदद चाहिए ही चाहिए। तो आपको ये बात समझ में आई। हमने जो परिभाषा यहाँ पर देखी कि हमारी जो स्वर होते हैं, सॉरी जो व्यंजन होते हैं उनको किसकी मदद की आवश्यकता है, स्वर की, और स्वर का उच्चारण अपने आप ही होता है। तो ये वाली बात आपको समझ में आ गई। तो हमें ये बात, तो अब ये बात समझ में आई कि हलंत क्यों लगाते हैं। अभी यहाँ पे बात कर रही हूँ, तुरंत बता देती हूँ, फिर दोबारा बाद में क्या ना भूल जाते हैं ये चीज़, कहीं एक टॉपिक पढ़ाना नहीं होता। देखो यहाँ पे हम लोग जब बात करेंगे इन स्वर की, जो हमारे यहाँ पे स्वर हैं, पहले मैं इन स्वर की ना लिखती हूँ जितने भी है। कितने स्वर होते हैं बताइए जरा मुझे। तेरह। बताइए कितने छात्र हैं जो कह रहे हैं कि तेरह स्वर होते हैं। मैंने कहा हिंदी में स्वर कितने होते हैं? ग्यारह। बताइए जरा, लिखवाइए तो।
ये भी तो होते हैं। टोटल कितने हो गए? तेरह। आप लोग कह रहे थे ग्यारह। देखो अब ध्यान देना, यहाँ पे आप लोगों की संख्या के लिए बताती हूँ। आप लोगों में से बहुत सारे छात्रों का ये सवाल रहता है कि समझ नहीं आता कि ग्यारह, समझ नहीं आता कि तेरह। बहुत लोग बोलते हैं ग्यारह, बहुत लोग बोलते हैं तेरह। अब इनको सही से समझ लेना। जब हम बात करते हैं स्वर की संख्या की, अगर आपके एग्जाम में ये लिखा आए कि स्वर कितने हैं, ठीक है, या ये लिखा आए कि हिंदी वर्णमाला में, हिंदी वर्णमाला नाम देकर अगर स्वर पूछा जाए, तब आपको इसकी संख्या कितनी रखनी होती है? ग्यारह। ठीक है, जब आपसे कहा जाए स्वर कितने हैं, हिंदी वर्णमाला में स्वर कितने हैं या वर्णमाला में स्वर कितने हैं, आपको ये प्रश्न समझना होगा। तो आंसर क्या देना है? तेरह, ग्यारह। और जब ये कह दे कि कुल स्वर कितने हैं, जब ये कुल लगा दे तो आपको इसकी संख्या तेरह रखनी है। वो समझा देती हूँ अभी कि ऐसा क्यों है, ये वाली चीज़ भी समझा देती हूँ। तो ऐसा इसलिए होता है, देखो जब हम बात करते हैं स्वर की, तो स्वर हमने कहा इनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से, और व्यंजन में हमने देखा कि जो स्वर की मदद से उच्चारित होते हैं। तो हमको इतना तो पता है कि ये जो ग्यारह हैं इनकी मदद से हमारे जो सारे के सारे व्यंजन हैं वो उच्चारित हो जाते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पर आए, इस क के साथ अंग और इस क के साथ अगर अ लगा दें तो ये कंग और कह उच्चारित हो गया ना। तो उच्चारण तो ये भी दे रहे हैं, तो जब इनको उच्चारण मिल रहा है तो इनको उच्चारण कहाँ से मिल रहा है? स्वर से मिल रहा है। तो इस तरह से ये भी किसकी श्रेणी में आते हैं? स्वर की श्रेणी में आते हैं। लेकिन जब ये स्वर की श्रेणी में आते हैं तो इनको अलग थलग क्यों कर दिया फिर हमने? ये भी बात आती है कि फिर अलग अलग क्यों फेंक दिया इनको, तो पूरा तेरह में ही रखते ना इनको। तो फिर यहाँ पर आपको ये ध्यान देना होगा, इसलिए अलग कर देते हैं कि अगर हम इस अंक की बात करें तो ये ये है, ये इसका मतलब कैसे, ये जब हम अंग इसका उच्चारण करते हैं ना अंग, तो हमारे जब नाक में जो साउंड होता है इसका साउंड है वो, लेकिन पहले हमें अ की मदद लेनी पड़ती है। तो यानी इसका साउंड लेने के लिए हमें किसकी मदद लेनी पड़ रही है? अ की मदद लेनी पड़ रही है। उसी तरह से इसमें भी, इसका भी जब हम बोलते हैं आ, ठीक है, तो आ कहते हैं तो इसमें हमें आ से ही स्टार्ट करना पड़ता है। तो इसमें भी हमें किसकी मदद लेनी पड़ रही है? अ की। और अ कौन है? स्वर है हमारा। तो यानी इसमें हमें स्वर की मदद लेनी पड़ रही है। तो आपने एक परिभाषा वो पढ़ी है जिसमें कहा गया है कि जो स्वर की मदद से बोले जाते हैं वो क्या होते हैं? व्यंजन होते हैं। तो इस तरह से तो ये दोनों व्यंजन में जाने चाहिए थे, लेकिन जब इनको व्यंजन में ले जाते हैं तो ये इनको उच्चारित कर देते हैं, तो फिर वहां पर क्या हो जाता है? इनमें स्वर का गुण। तो यानी हम कह सकते हैं कि जब हम इन्हें स्वर की श्रेणी में लेकर जाते हैं तो ये व्यंजन जैसे काम करते हैं, और जब हम इनको व्यंजन में लेके जाते हैं तो ये स्वर जैसा काम करने लगते हैं। तो इसलिए हमने इन दोनों को अलग किया और इनको नाम दिया अयोगवाह। और आपके एग्जाम में ये अयोगवाह नाम का टॉपिक बहुत बार पूछा जाता है। आपसे प्रश्न किया जाता है कि निम्न में से अयोगवाह वर्ण कौन सा है, या ये कहा जाता है कि स्वर और व्यंजन के बीच में आ, मतलब स्वर और व्यंजन के उच्चारण जिनमें पाया जाता है वो कौन से वर्ण होते हैं हमारे, तो अयोगवाह के लिए पूछा जाता है। तो इस तरह से ये वर्ण आप लोगों को ध्यान रखने हैं। इसको हम अनुस्वार कहते हैं और इसको हम विसर्ग कहते हैं। आगे लिख लेंगे इसके बारे में पूरा डिटेल, पर अभी आपको ना इनके बीच का जो एक लॉजिक है वो समझना है। तो ये बात आपको समझ में आई जो आज हमने अभी यहाँ पे सीखा? ये बताइए, आपने किताब में इस तरह से पढ़ा था इसको, ये समझाया था किसी किताब ने कि इन दोनों को अलग क्यों रखा गया और क्यों इनको अयोगवाह कहा गया? अयोगवाह की परिभाषा आपकी आगे आएगी, मैं अभी एक बार फिर समझा देती हूँ आपको नाम से। देखो, किसी भी वर्ण की परिभाषा को आपको कैसे याद रखना है, इसमें नाम दिया है, दिया है नाम अयोगवाह। जब आपने पहली बार इसको देखा सुना होगा, आपको लगा होगा यार ये कैसी बवाल है, अयोगवाह, इसका क्या मतलब है। लेकिन देखो सीधा सिंपल सा है, कुछ नहीं है, अ योग वाह, तीन टुकड़ों में हमने इसको तोड़ा। ऊपर लिख दूं, पीछे वालों को नहीं दिख रहा क्या? चलो ऊपर लिखती हूँ। शब्द है हमारा अयोगवाह। ध्यान रखिएगा, मैं अभी आप लोगों को लिखवा नहीं रही हूँ, सिर्फ अभी कुछ समझाने की कोशिश कर रही हूँ, लिखवाऊंगी अभी। अ योग वाह, अ के योग से बना, अभी अभी बताया मैंने, ये इसके योग से बना है, इस पे रह रहा है, ठीक है। और इस वाह का मतलब होता है वहन करना, यानी किसी के लिए अर्थ वहन करना। और ये वहन किसके लिए अर्थ वहन करता है? व्यंजन के लिए। तो यहाँ पर यानी वे वर्ण जो अ के योग से बने हैं किंतु व्यंजन के लिए अर्थ वहन करते हैं, अयोगवाह कहलाते हैं। ये इसकी परिभाषा है। जब भी आपसे अगर कहीं पूछा जाएगा, नाम में ही है, आराम से पढ़ सकते हो, याद कर सकते हो, ठीक है। तो ये आगे लिखी हुई है, लिख के दे दी है, यहाँ मैंने समझा दिया। तो अब क्या करते हैं, ये एक हमको थोड़ी सी चीज़ समझ में आई है यहाँ पर कि अच्छा स्वर इस तरह से होते हैं, व्यंजन इस तरह से होते हैं। ये हल वाली जो बात है, ये वाली बात आप समझ गए कि जो हल लगा हुआ होता है वर्ण, वही हमारा क्या होता है, व्यंजन होता है। तो अब हमको ये बात समझ में आई कि व्यंजन का उच्चारण करने के लिए हमें स्वर की आवश्यकता होती है। तो जब हमें ये स्वर की आवश्यकता होती है तो अब ये हर व्यंजन के साथ कैसे लगे? जैसे मान लो मैं एक शब्द लिखती हूँ यहाँ पर, जैसे मैंने एक शब्द लिखा, नाम लिखती हूँ, जैसे हमने कहा अजय, एक शब्द ही लिखा, या इसमें कोई कोई ऐसा नाम बताओ जिसमें मात्रा भी आए, जैसे सुनीता लिखते हैं, ठीक है, शब्द लिखा हमने जैसे सुनीता। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि आप वर्ण क्या पढ़ रहे हैं, आपने ये स्वर पढ़ा और इस तरह से व्यंजन पढ़ा। अब अब जैसे ही हम ये शब्द लिख रहे हैं तो इसमें हम इसे ऐसे लिख सकते थे, इस तरह से करके, पूरे वर्ण हमारे ये थे, लेकिन हमने इसको क्या दिया, मात्रिक रूप दिया। हम ऐसे तो नहीं लिखते ना, तो ये जो हमने यहाँ मात्रिक रूप दिया, अब इस वर्ण को यानी इस शब्द को हम ऐसे लिखने की बजाय ऐसे लिख रहे हैं, तो वो क्यों लिख पाते हैं, किसकी मदद से लिख पाते हैं, उस चीज़ को विस्तार से जानते हैं कि ये ऐसे क्यों हुआ है। और ध्यान रखिएगा ये वाला पॉइंट जो है आपके एग्जाम में जुड़ गया है। 2019 से पहले यूपी वालों को ये पॉइंट नहीं पूछा जाता था, लेकिन 2019 में पहली बार ये पॉइंट आया वर्ण विच्छेद के नाम से। अगर आप लोगों ने कोई आ, मतलब प्रीवियस क्वेश्चन पेपर देखा होगा तो उसमें देखा होगा कि आपको शब्द लिखकर बताया गया था कि वर्ण विच्छेद बताइए इस समय। तो हम यानी ध्यान दीजिएगा, हिंदी पढ़ने जा रहे हैं, अभी तक जो हमको रटे रटाए क्वेश्चन पढ़ाए जा रहे थे उन सारे क्वेश्चंस को एक तरफ से करेंगे, जो ट्रेंड बदल रहा है उसको भी पकड़ेंगे। यानी ये नहीं होना चाहिए Nidhi Academy में आने के बाद ये गुंजाइश नहीं है कि अगर एग्जामिनर ने अपना कोई ट्रेंड चेंज किया तो आप ये कह दो कि मैडम आउट ऑफ सिलेबस था ना, आउट ऑफ सिलेबस नहीं, ये ध्यान रखिएगा। इसीलिए मैं इतने आ, कहते हैं ना घमंड से कहती हूँ ये वाली बात कि nidhi academy में आ गए आप तो आपका कोई क्वेश्चन छूटेगा नहीं, क्योंकि यही हुआ 2019 में। 2019 में आ, बहुत सारे छात्र थे मेरे अपनी क्लास के जिन्होंने कहा कि मैडम हम जब पढ़ते थे तब बड़ा हमको लगता था ये मैडम छोटे बच्चों की तरह पढ़ाती हैं ना, छोटा छोटा बिल्कुल निकाल के, पर जब एग्ज़ाम में प्रश्न आया तो बड़ी खुशी हुई। और बहुत लोगों ने इसको कहा कि ये एडवांस पूछा है, मुझे तो किसी एंगल से एडवांस नहीं लगता, मुझे तो बेसिक लगता है। ठीक है, तो चलिए अब शुरुआत करते हैं यहाँ से। तो हम लोगों की शुरुआत क्या है, वर्ण में हम पहला वर्ण पढ़ रहे हैं स्वर। ठीक है, मिट गया यही। चलो अब आपकी जहाँ पे आ, सीट दी हुई है वहाँ पर वापस आते हैं। ये सीट है आपकी यहाँ स्वर, और यहाँ से शुरुआत करते हैं।
स्वर। और लिखिए इसकी स्वर की परिभाषा लिखते हुए आगे बढ़ते हैं, अपनी सीट भी आगे पूरी करेंगे और आगे बढ़ेंगे इसमें। सबसे पहले लिखिए स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले, स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को स्वर कहते हैं। मन प्रकाश यहाँ कह रहे हैं पर्णकुटी में कौन सा समास है मैडम जी? ये मान प्रकाश जी, हम लोग पढ़ रहे हैं वर्णमाला और आप लेकर आ रहे हैं समास। जानते हैं ऐसी बात के लिए मैं हमेशा कहती हूँ, अंधा गावे भैरा बजावे ताल कहाँ से आवे। हम पढ़ रहे हैं वर्णमाला और आप पूछ रहे हैं समास, तो आप ना तो वर्णमाला के रहेंगे ना समास के। चलो आप ज़्यादा <laughs> हंसो मत आप लोग। मैं फिर से दोहरा रही हूँ परिभाषा, स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को स्वर कहते हैं। ठीक है, पूर्ण विराम लगा दीजिए। पूर्ण विराम लगाने के बाद जब आप पूर्ण विराम लगाएंगे उसके बाद इसको उद्धरण चिन्ह में बंद कर दीजिएगा परिभाषा को। उद्धरण चिन्ह, ठीक है, जिसे आप अंग्रेजी भाषा में इन्वर्टेड कॉमा कहते हैं, उद्धरण चिन्ह कहते हैं। हम जब विराम चिन्ह पढ़ेंगे हमारे एग्जाम में पूछा जाता है ना, आता है। चलिए इसमें पूर्ण विराम लगाने के बाद आगे लिखिए, इनकी संख्या, इनकी संख्या, संख्या के बाद इसमें लगाइए कोष्टक और इसमें लिखिए कुल संख्या तेरह, स्वर की संख्या ग्यारह, मूल स्वर चार, ब्रैकेट में लिखिए बड़ा वाला कोष्टक बंद करके होती है, होती है लगा के पूर्ण विराम। <clears throat> देखिए अब आपको यहाँ पे बताती हूँ, एक और आपसे पूछा जाता है मात्रा के आधार पर स्वर की संख्या। ठीक है, मात्रा के आधार पर ये अक्सर प्रश्न आ जाता है, आप यहाँ पे इसके सामने आगे लिख सकते हैं। मात्रा के आधार पर दो होते हैं और वो कौन कौन से, लघु मात्रा।
और गुरु मात्रा। आपसे अगर पूछा जाए मात्रा के आधार पर स्वर की संख्या कितनी होती है, तो दो प्रकार के स्वर होते हैं, लघु मात्रा और गुरु मात्रा। ये आपके छंद के आधार पर भी आती हैं और लघु का मतलब होता है छोटी मात्राएं और गुरु का मतलब बड़ी मात्राएं, ठीक है। अब इसके बाद स्वर की मात्रा जहाँ पे आपका लिखा हुआ है उसके आगे एक लाइन लिखिए, स्वर की मात्रा, उसमें लिखिए व्यंजनों के विभिन्न, जहाँ पे ये आपकी स्वर की मात्रा लिखी हुई है इसके सामने से आपको लिखना है, ठीक है। व्यंजनों के विभिन्न प्रकार के, जो शब्द लिखने में प्रॉब्लम हो इशारे से बता देना मुझे, मैं लिख दूंगी सामने, गलत मत लिखना, ठीक है। व्यंजनों के विभिन्न प्रकार के उच्चारणों को स्पष्ट करने के लिए, व्यंजनों के विभिन्न प्रकार के उच्चारणों को स्पष्ट करने के लिए जब व्यंजन के साथ, जब व्यंजन के साथ स्वर का योग करते हैं, जब व्यंजन के साथ स्वर का योग करते हैं, हैं के बाद आपको अल्पविराम लगाना है, अल्पविराम मतलब कॉमा, ठीक है। तो स्वर अपने, तो स्वर अपने मूल रूप में ना आकर, तो स्वर अपने मूल रूप में ना आकर जिस रूप में आता है, तो स्वर अपने मूल रूप में ना आकर जिस रूप में आता है, फिर से कॉमा करना है, फिर से कॉमा लगाइए, उस रूप को स्वर की मात्रा कहते हैं, उस रूप को स्वर की मात्रा कहते हैं, उस रूप को स्वर की मात्रा कहते हैं। पूर्ण विराम लगा दीजिए। देखिए, अब आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हो, चाहे आपको सब्जेक्टिव लिखना हो, चाहे आपको ऑब्जेक्टिव लिखना हो, मैं यहाँ पे जो भी आपको परिभाषा लिखवाऊंगी, ये सारी चीज़ें वो इस तरह से लिखवाऊंगी कि अगर आपको सब्जेक्टिव भी लिखना हो ना कहीं पे, तो आप बिल्कुल कॉपी कर सकें उस चीज़ को।
यहाँ पे हमने देखा कि यहाँ हमको बताया गया है कि जब हम व्यंजन के साथ स्वर का योग करते हैं तो हम उसको उसके वास्तविक रूप में, मूल रूप का मतलब है उसका वास्तविक रूप, तो वास्तविक रूप में ना लिखकर हम उसको जिस रूप में लिख रहे हैं वो उसकी क्या हो जाती है, मात्रा हो जाती है। तो जहाँ पे आपका जैसे है इसके सामने आपको लिखना है। मैं थोड़ा ऊपर लिख दे रही हूँ इसको, या फिर लिख ही देती हूँ। कभी कभी ऐसा होता है कि मैं अगर ऐसे ही लिख देती हूँ ना तो वहीं लिखते हैं छात्र जहाँ पे मैंने लिखा है, इसलिए सामने लिखना ज़रूरी है। हाँ चलो, तो यहाँ पे लिखिए, ये हमारा पहले हम वर्ण लिख लेते हैं, ठीक है, उसके बाद इनकी मात्रा लिखेंगे। ऐसे लिख लीजिए पहले साथ में मेरे। आपकी अगर एक लाइन में आ जाए तो रख सकते हैं, मुझे थोड़ा मोटा लिखना पड़ता है ना तो इसलिए भी तीन लाइन हो जाती है। बातें कौन कर रहे हैं? कान बहुत तेज है मेरे, उस दिन भी बताया था मैंने आपको। ध्यान रखिए आप लोग जब आ, मैं यहाँ पे पढ़ा रही हूँ, आप लोग कहीं वहाँ कुछ भी हिलेंगे ना, यही खास बात है मेरी क्लास की, मैं आप लोगों को आपकी मर्जी नहीं करने देती। और एक बात भी ध्यान रखिएगा, पीछे कैमरा लगा हुआ है, अगर आप मोबाइल चलाएंगे, WhatsApp चलाएंगे, यहाँ आ जाएगा मेरे इस स्क्रीन पे, वो हिडन है, आपको थोड़ी ना दिखाऊंगी। आपको क्या लगता है, मतलब आपको ऐसे दिखा दूंगी और तब देखूंगी, मुझे पता चल जाएगा तुरंत ही। हाँ क्वालिटी बहुत अच्छी है, पता चलेगी, आप पढ़ो तो सही। आगे लिख लिया आप सभी लोगों ने, बस अब मत लिखना जब तक मैं ना बोलूं, ध्यान दो यहाँ पर। देखो आप में से बहुत सारे छात्र ऐसे होंगे जिनको प्रॉब्लम होती होगी कि जहाँ पर छोटी ई की मात्रा आती है वहाँ बड़ी लगा देते हैं, जहाँ बड़ी की आती है वहाँ छोटी, या छोटे ऊ या बड़े ऊ में, इन सारी चीज़ों में। तो देखो यहाँ मैं कुछ बातें आपको समझाऊंगी अभी, समझने की कोशिश करना, ठीक है। पहले यहाँ पॉइंट देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं इस अ की। जब इस अ की बात करते हैं तो अ की मात्रा क्या होती है, तो अ की कोई मात्रा नहीं होती है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि किसी व्यंजन में अ लगा हुआ है? तो हमें ऐसे पता चलता है कि जैसे हमने यहाँ पर ये हमारा व्यंजन लिखा हुआ है, हम इस व्यंजन को क्या करते हैं, इसके नीचे से जो इसका हल है उसको हटा देते हैं और हम इसको ऐसे लिखते हैं। जब ये ऐसे लिखा होता है तो हमें पता चलता है कि इसके अंदर कौन सा स्वर है, अ, ठीक है। तो इसकी कोई मात्रा नहीं होती है। इसको हमें कैसे पता करना होता है, व्यंजन के नीचे से हल हट जाता है तो तब हमें पता चलता है कि इस वर्ण में कौन सी मात्रा अ, यानी ये अदृश्य रूप में है।
जब हम आ की बात करते हैं तो ये खड़ी पाई के रूप में आती है किसी भी वर्ण के साथ। मैं यहाँ पर साथ में ना आपको ये लेटर भी लिख के चलती हूँ, ठीक है। आप लोगों के स्पेस बचा होगा, आप लोग उसके नीचे भी लिखिएगा जब लिखना हो। तो हम बात करें अगर ये व्यंजन है हमारा तो इसके साथ हम इसको कैसे लिखते हैं, इस रूप में लिखते हैं, ठीक है। बात करें हम इस ई की, तो ये किसी भी वर्ण के आगे से घूमती है। और ये जो छोटी ई की मात्रा है, जब हम इसको झटके से बोलते हैं, जैसे हम बोलते हैं ई, तो झटके से बोलते हैं, जितने कम समय में बोला जाए तो वो तभी हमारी छोटी कहलाती है, ठीक है। और साउंड चाहे हमारी बड़ी ई हो या छोटी ई, दोनों का साउंड एक जैसा होता है। इसे हम कहते हैं ई और इसे कहते हैं ई। इसे थोड़ा देर तक बोलते हैं खींच के, यानी बड़ी वाली जो है। और इसको, इनकी पहचान क्या है, जो किसी वर्ण के बाद से आगे से जाए तो ये बड़ी है, जो किसी वर्ण के पहले से जाता है तो ये छोटी है। जब हम लिखते हैं छोटी ई की मात्रा किसी व्यंजन में ऐसे लगती है, ठीक है, और बड़ी ई की मात्रा किसी व्यंजन में ऐसे लगती है। मुझे पता है आप सभी लोग इस बात को अच्छे से जानते हैं, बस हम एक बार ना फिर से रिफ्रेश कर रहे हैं चीज़ों को आगे पढ़ने के लिए। अब हम बात करें छोटे ऊ की, तो इसकी मात्रा हमारी इस तरह से लगती है, जो कि किसी वर्ण के कैसे लगती है, किसी भी वर्ण के नीचे लगती है, इस तरह। जब हम बड़े ऊ की बात करते हैं तो इसकी मात्रा इस तरह से लगती है, और ये किसी व्यंजन के साथ कैसे लगती है, इस तरह। बात करें री की, तो ये भी किसी वर्ण के नीचे इस तरह से लगती है। व्यंजन में कैसे लगेगी, कुछ इस प्रकार, ठीक है, ये ध्यान रखना है। एक ही मात्रा की बात करें तो ये एक होती है इस तरह से किसी वर्ण के, और इसे कुछ ज़्यादा ही सरका दिया, ये बड़ा डेंजरस है, गिरा देगा मुझे कभी कभी। तो जब हम एक ही मात्रा की बात करते हैं तो हम किसी वर्ण के इस तरह से ऊपर लगाते हैं इसको, और आय की जब मात्रा की बात करते हैं तो ये दो लगती है। ध्यान रखिएगा, इसमें बड़ा ही कंफ्यूजन होता है छात्रों को। इसका जो वास्तविक रूप है उसमें एक मात्रा लगी है, लेकिन जब इसकी मात्रा बनती है तो दो बनती है। तो कैसे याद रखना है आपको, जिस पर कोई मात्रा नहीं उसकी एक मात्रा, और जिस पर एक मात्रा उसकी दो मात्रा। इसमें आपको ध्यान देना है। किसी भी वर्ण के साथ ये इस तरह से लग जाएगी, और ओ के साथ ये सीधा सिंपल इसकी मात्रा ऐसे आती है, और किसी भी व्यंजन के साथ इस तरह से जुड़ती है। औ की बात करें तो जैसे इस पे दी है, अ हटा के सेम टू सेम लगती है। किसी भी व्यंजन के साथ ये इस तरह से जुड़ती है। और बात करें हम इन दोनों की, हम इन दोनों को भी लेते हैं क्योंकि मात्राएं इनकी भी प्रयोग होती हैं। तो जब हम अनुस्वार की मात्रा की बात करते हैं तो इसकी मात्रा एक तो ये होती है और एक मात्रा ये होती है, ठीक है। इसे हम अनुस्वार कहते हैं और इसे चंद्रबिंदु कहते हैं। अब आप लोग लिख सकते हो, ठीक है, यहाँ से अभी लिखना शुरू कर दो, उसे बाद में लिखना। तो ये अंक के आगे लगाइए, इस मात्रा के नीचे यहाँ पर आप लिखिएगा, इसे हम क्या कहते हैं, अनुस्वार कह देते हैं, ठीक है, अनुस्वार, और ये चंद्रबिंदु।
ये चंद्र बिंदु कहलाए। इनका प्रयोग कैसे होगा, फिलहाल के लिए आप ये जान लीजिए कि ये जो अनुस्वार है ये हमारा संस्कृत शब्दों में लगता है और जो ये चंद्र बिंदु है ये हिंदी शब्दों में इसका प्रयोग होता है। बाकी इसके बारे में डिटेल पढ़ेंगे। ये अनुस्वार हमारा पंचमाक्षर में भी पड़ता है। तो आज से जो हमारी सातवीं क्लास होगी उसमें हम इन दोनों के बारे में फिर से डिटेल पढ़ेंगे, अभी इतना ही जानते हैं। और ये जो अहा है इसकी मात्रा इस तरह से लगती है और इन दोनों का प्रयोग जब हम किसी व्यंजन के साथ करेंगे तो कुछ इस तरह से करते हैं। अब ये आप लोग उतार लीजिए, ये इनको उतारिए और इसके नीचे इनको भी उतार लीजिएगा। उतार लीजिए आप लोग एक बार, और इनका उच्चारण भी आप लोगों को समझना होगा। जब तक आप लोग उतारते हैं तब तक मैं इनका उच्चारण बताती हूँ और आप लोग भी बोलिएगा। देखिए, जैसे हम इसकी बात करते हैं अ, अ इसका उच्चारण लेते हैं, ये भी झटके से बोलता है, जल्दी कम समय में बोलता है। फिर हम इसे बोलते हैं आ, फिर ई, ई, उ, उ, री। ये जो री है इसका उच्चारण आपका कैसे होता है वो आप समझिएगा। या आप लोगों ने लिख लिया नीचे सब? मिटा दूं उसको? हम्म, क्या हो गया? पहाड़ी हो रही है, समझे? क्या क्या बोल रहे हो? पता नहीं, आप इधर उधर मत ले जाओ। देखो, चलिए देखिए, इसकी बात कर रहे हैं, इसका उच्चारण कैसे करना है। मैं उच्चारण करने का तरीका सिखा रही हूँ, ना कि आपको ये बता रही कि ये रियल में ये होता है, ठीक है। जैसे ये है री, री बोला जाता है इसको। अब इसका उच्चारण सही ढंग से हम नहीं कर पाते, तो कैसे आप लोगों को बोलना आता है ट ठ ड ढ बोलते हैं ना, तो एक बार उच्चारण करके देख लो, ट ठ ड ढ। मास्क खोल लो चाहे थोड़ी देर के लिए। <laughs> अब एक चीज महसूस करो कि जब आपने बोला ट तो आपकी जीभ कहाँ जा रही है, किस स्थिति में जा रही है? तो जैसे ही आपकी जीभ जिस स्थिति में ट बोलने में आपकी जीभ जा रही है ना, वही स्थिति में आपको ये उच्चारण करना है। जीभ को ऐसे ही मोड़ना है जैसे ट बोलने में बोला तो री। अब ये जो साउंड आपका निकलेगा ये इसका साउंड निकलेगा। अब उच्चारण करिए री, ठीक है, समझ गए ना? ये ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह। देखो इतने बड़े हो गए हो, इनका उच्चारण भी सही नहीं आता है। कैसे पढ़ते हैं? एप एन आर आप आम। जिससे भी पूछो ना, ये तो मैडम एप एन आर है, ये आप आम है, ये क्या होता है, ये कैसा साउंड है, ये ध्वनि कहाँ है आपकी? तो आपको जब आपसे कहा जाए इसका उच्चारण करके दिखाओ तो आपको उच्चारण करना है ए आ ई ई उ उ री, ए आई ओ औ अंग अ, ठीक है। और ये जो आपका अंग अह जो होता है ना, ये अह का साउंड ना आपको पेट से आना चाहिए, बिल्कुल नाभि के पास से। तो ये अब आप लोग यहाँ पे अभी समझ रहे होंगे कि हमारे हमारा अपने मुंह की स्थिति कितनी बदलनी पड़ रही है। जब आप पूरे वर्णमाला को पढ़ेंगे आगे तो आपको पता चलेगा। यही बात सिद्ध करती है कि हमारी जो भाषा है वो कितनी वैज्ञानिक है। इसे आराम से देखो, इसे सीखा जा सकता है, इसको आराम से सिखाया जा सकता है। हिंदी भाषा की अपनी खास बात यह है कि इसमें कोई भी हिडन चीज़ नहीं है। जो बोली जाती है वो लिखी जाती है, जो लिखा होता है वही उच्चारित होता है, ठीक है। और ये भी ध्यान रखिएगा, अगर आप हिंदी भाषा को सीखने की कोशिश नहीं करेंगे ना तो अगली भाषा आ रही है हमारे समाज में इंग्लिश। और याद रखिए, इंग्लिश को अगर सीख लिया ना तो जैसे आप अपनी वैदिक संस्कृत को भूल कर आप आ गए हिंदी में, और हिंदी को भूल कर इंग्लिश, और इंग्लिश से इंग्लिश, और जब इंग्लिश में आ गए तो फिर आप कहेंगे हम तो कुछ जानते ही नहीं हैं, हमको तो किसने पढ़ाया है, अंग्रेजों ने पढ़ाया है। और एक बात आप लोगों को बता दूं कि आप जो ये अंग्रेज हैं वो हमारे यहाँ से सारे जितने भी हमारे धर्म ग्रंथ हैं, वैदिक शास्त्र जितने भी हैं, सबको ले गए, हमारी संस्कृत पर इंग्लिश थोप गए, ऊपर से पाट गए। हम लोगों को संस्कृत पढ़नी नहीं आती, अपने पूर्वजों की बातें हमें समझ नहीं आती, और वो हमारे पूर्वजों की लैंग्वेज को कन्वर्ट करते हैं इंग्लिश में और हमको बताते हैं देखो ये है हमारा, और हम जो हमारा अपना है हम उसी को समझते हैं, यार अच्छा अच्छा ये लोग इतना जानते हैं, हमारे नहीं था।
अरे वेदों को पढ़ लो आप। जैसे आप देखते हैं ना, इस समय एक छोटी सी चीज़ बताती हूँ, आपने सुना होगा कि इस समय जो फॉरेनर लोग हैं वो सोलर सिस्टम से प्लेन उड़ाने की कोशिश कर रहे हैं, और हमारे यहाँ पे विमान शास्त्र में सौर ऊर्जा से विमान चलने वाला पूरा लिखा हुआ है। लेकिन आज जानता क्यों नहीं है कोई? क्योंकि साइंस पढ़ते हैं इंग्लिश में, वो लिखा है वैदिक संस्कृत में, समझ में कैसे आएगा? कोड है उसके, समझ ही नहीं आ रहे कैसे होगा। तो याद रखिए, अगर अपनी चीज़ों को अपनी चीज़ों को सीखना है ना, आपके पूर्वज, आपके दादा परदादा क्या करते थे, कितना जानते थे, क्या नहीं जानते थे, इसे अगर जानना है तो अपनी मातृभाषा या अपनी उस भाषा को जो पहले से चली आ रही है उसको सीखना जरूरी है। नहीं तो एक पीढ़ी दो पीढ़ी के बाद ना आप ये भूल जाओगे कि आपके दादा परदादा थे कौन। और उसके बाद जब अपने कहते हैं ना, अपने दादा परदादा का नाम जब मिट जाता है ना तो लावारिस हो जाते हैं, समझ रहे हो? तो इसलिए भी पढ़ना जरूरी है। चलो ये लिख लिया, आपको समझ में आया। अब एक बात समझो, इसमें हम लोगों ने यहाँ पर मात्राओं के बारे में सुना और सीखा, लिखा। अब बात करते हैं कुछ ऐसे पॉइंट की जो हमें याद रखने हैं। हमने देखा कि हमारा जो बड़ा आ है, बड़ी ई, ओ, औ और अ, ये ऐसी मात्राएं हैं जो वर्ण के पीछे लगती हैं। कैसे? जैसे हमने उदाहरण देखा, राधा में लगी हुई है, जैसे नीलम में लगी है, सोनम में, गौरी में, अतः में, ठीक है। उसी तरह से हम दूसरे की बात करें, दूसरे पॉइंट की, तो इसमें कहा है कि ये जो हमारी सबसे छोटी ई की मात्रा है ये हमारे वर्ण के पहले लगती है, यानी केवल एक मात्रा हमारी ऐसी मात्रा है, जैसे यहाँ पर निधि। अब देखो बहुत सारे लोग ना, मैं जब कभी किसी से बोलती हूँ नाम लिखिए मेरा निधि, और हिंदी में लिखते हैं तो निधि लिख देते हैं। तो जैसे हम बोलते हैं निधि, तो अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि अगर हम बड़ी ई की मात्रा लगाते हैं तो उसको खींच के बोलते हैं, लेकिन हम बोलते हैं निधि। निधि का मतलब इसमें इस पर भी झटका है, इस पर भी झटका है, तो दोनों ही जल्दी से बोली जाएंगी, तो ये हमारी क्या होंगी, छोटी ई की मात्रा लगेगी। इसी तरह से जब भी आप कोई भी शब्द लिख रहे होते हैं तो आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा, और कोई नियम या कोई जादू की छड़ी ऐसी नहीं है जो आपको ये समझा सके कि कहाँ आपको छोटी ई की मात्रा लगानी है और कहाँ बड़ी ई की। कैसे सीखेंगे? जैसे लिखा हुआ है इसको देखेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे और दिमाग में रखेंगे कि ये वाला वर्ण हमारा ऐसे लिखेगा। अभ्यास करोगे तो धीरे धीरे आ जाएगा। नंबर तीन की बात करें तो नंबर तीन कहता है छोटा ऊ, बड़ा ऊ और री, ये मात्राएं वर्ण के नीचे लगती हैं, यहाँ पर आई हैं। नंबर चार की बात करें तो ए, आई और अंग, ठीक है, अनुस्वार वाला, ये वर्ण के ऊपर लगती हैं। उदाहरण यहाँ पे दिए हुए हैं। अब नंबर पाँच जो आपका दिया है ये आप लोगों के पास लिखा हुआ नहीं होगा, तो जिनके पास नहीं लिखा हुआ है कॉपी कर लीजिए इसको। हम्म, किसी के पास नहीं है, लिखिए पहले, कॉपी करिए। यहाँ दिया है कि जब किसी शब्द की शुरुआत स्वर से हो।
हम्म, जिनके पास लिख रहा है ठीक है, अच्छी बात है, जिनके पास नहीं लिख रहा वो लिख लीजिए। यहाँ कहा है कि जब किसी शब्द की शुरुआत स्वर से हो तो वह अपने वास्तविक रूप में आता है। बात समझ में आई? बात समझ में आई? नहीं आई? ऐसे कैसे आ गई कुछ बात समझ ऐसी? हाँ आ गई। उदाहरण लिखो इसमें, जैसे हम उदाहरण देखें, शब्द लिखते हैं हम शुरुआत, शब्द लिखते हैं हम जैसे गुंजाइश। देखो इधर ध्यान दो, पेन बाद में चलाना। यहाँ पर दो शब्द दिए हैं, देखो हमने क्या कहा है, यहाँ कहा है जब किसी शब्द की शुरुआत स्वर, ओह गलत लिख दिया मैंने, अगले वाले का बता दिया, काट दो इसको, मैंने इसका उदाहरण दे दिया आपको। इसका उदाहरण देखो, यहाँ पे शब्द ने दिया है जब किसी शब्द की शुरुआत स्वर से हो, मतलब जैसे हमने लिखा आम, ठीक है, तो इसकी शुरुआत यहाँ पे अ से हो रही है, तो यही हमारा क्या है, वास्तविक रूप में है। जैसे मान लो हमने लिखा इमली, शब्द की शुरुआत किससे हो रही है, किसी स्वर से हो रही है, तो ये यहाँ पर पहले आ गया, ठीक है। जैसे मान लो हमने लिखा एहसास, तो शब्द की शुरुआत यहाँ से हो रही है स्वर से, तो ये अपने वास्तविक रूप में लिखा गया है। तो इसी चीज़ को हमने कहा है कि जब किसी शब्द की शुरुआत यानी उसका स्टार्टिंग पॉइंट यदि किसी स्वर से होता है तो वह अपने वास्तविक रूप में आता है यहाँ पर, ठीक। अब बात करें पॉइंट नंबर सिक्स की, ये लिखा हुआ है, लिख लेना इसको, ठीक है, लिखिए इसमें, और इसको जब लिखने बाद में पहले समझ लो। कहा है जब किसी शब्द में किसी व्यंजन के साथ दो स्वर जुड़े होते हैं, ठीक है, किसी व्यंजन में, यानी कोई भी शब्द है, यहाँ पर देखो मैं पेन कलर चेंज कर, किसी शब्द में किसी व्यंजन के साथ दो स्वर जुड़े हों तो पहला स्वर मात्रा के रूप में लगता है और दूसरा स्वर अपने वास्तविक रूप में आता है। यहाँ उदाहरण लिखना है आपको, शुरुआत, पहले इसको समझना है, समझ लो। जैसे होता क्या है मैं आपको बताती हूँ। मान लो मैंने बोला कि शुरुआत लिखो, तो अक्सर कुछ छात्र इसको ऐसे लिख देते हैं।
ठीक है, इस तरह से। तो ये गलत होता है। कैसे लिखा उन्होंने? अब छात्रों के दिमाग में क्या रहता है कि मैडम हमको स्वर तो मात्रा के रूप में ही लिखने हैं, तो यहाँ पे र के बाद ऊ की मात्रा और आ की मात्रा दोनों को ही मात्रा में बना देते हैं। तो इसी पॉइंट को यहाँ पे सही करवाया गया है। हालांकि ये मैं लिखवाती नहीं थी, दो साल से ही लिखवाने लगी हूँ, क्योंकि हमारे एक छात्र ने ऐसे ही लिख दिया था, तब से मुझे लगा कि शायद आपको ऐसे शब्दों में प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए इसे समझाया है। जैसे शब्द हमारा यहाँ पर ये आ गया, यहाँ पर क्या आया है, र व्यंजन आया है, और इसके बाद हमारा ये छोटा ऊ है और फिर ये आ है। तो इसी की इसी बात को कहा गया है यहाँ पर कि किसी व्यंजन के साथ जब लगातार दो स्वर जुड़े होते हैं, तो ये हमारा व्यंजन है, इसके साथ लगातार दो स्वर आए हैं, तो इसका पहला स्वर होगा मात्रा के रूप में और दूसरा होगा वास्तविक रूप में, वो यहाँ पे दिया हुआ। जैसे ये इसके रूप में आ गया और ये ऐसे आया। अब आप ये यहाँ पर क्वेश्चन कर सकते हो कि ऐसा क्यों हुआ, आप कोई बताएगा, आप में से कोई भी, कि ऐसा क्यों हुआ कि हमारा, जब हम बात कर रहे हैं अगर शब्द में, कि ये जो हमारा स्वर आया है ये मात्रिक रूप में ना आके अपने वास्तविक रूप में क्यों आ गया। दूसरा, हम्म एक्चुअली पता है मैडम, हम कभी ऐसे पढ़ते ही नहीं है कि क्यों आया, हम सोचते ही नहीं है क्या ज़रूरत है, जो टीचर पढ़ा रहा रट लेंगे। देखो सिर्फ हिंदी नहीं, किसी भी सब्जेक्ट में अगर आप हर पॉइंट के पीछे ये लगाना शुरू कर देना क्यों आया है, तो आपको 80% ऐसी चीज़ें होती हैं जिनका क्यों का आंसर आपको मिल जाता है। 20% ऐसी चीज़ भी होती हैं जिनको आपको रटना ही पड़ता है, तो उनको चलो रट लेते हैं। लेकिन अगर 80% चीज़ें हमें क्यों पता चल जाए ना, तो रटने की आवश्यकता नहीं होती। ये लिख लिया आपने। दूसरा उदाहरण इसमें गुंजाइश लिख देना, वो वही था। इसके साथ ही मैं आपको बता देती हूँ, देखो गुंजाइश शब्द में भी आपका क्या है, इस ज के बाद ये आ आया और ये ई वास्तविक रूप में आया है। अब इन दोनों ही चीज़ों को मैं आपको समझा देती हूँ। लिख लिया आपने, चलो आपको समझाती हूँ। यहाँ पर आप लोगों को एक बात पता है, हमने यहाँ पे जैसे व्यंजन लिखा था, इसके नीचे हल लगाया था, तो हमें व्यंजन को व्यंजन के साथ जब हमने मात्राएं जोड़ी तो क्यों जोड़ी थी, क्यों जोड़ी थी? ताकि व्यंजन उच्चारित हो सके। और इस व्यंजन को हम कितनी मात्राओं से उच्चारित कर सकते हैं? तेरह मात्राओं से कर सकते हैं, जितने स्वर थे हमारे, ठीक है, जितने इसको उच्चारित कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर ये देखो कि जैसे अब हम बात करें, यही शब्द ले लेते हैं, शुरुआत वाला जो शब्द था। और एक बात ध्यान रखिएगा, ये जो शब्द है ना आपका शुरुआत, ये दो तरीके से लिख जाता है आपका। कभी कभी इसमें बड़ा ऊ भी लगा होता है, ये भी राइट होता है, गलत नहीं होता। क्योंकि आप जैसे शब्द लिखते हैं ना शुरू, तो ये आपका ऐसे होता है, ठीक। तो ज़रूरी नहीं है कि आप छोटा ही लगाएं, दोनों तरह से लिख सकते हैं, ये सही है। अब यहाँ पे जैसे ये शब्द लिखा है तो अब आपको ये बात पता है, देखो ध्यान देना, हम इसमें इसके व्यंजन और सुर की स्वर की अगर जांच पड़ताल करें तो ये है इसका व्यंजन और स्वर क्या है इसका। अब बोलो आप लोग, आवाज़ आनी चाहिए मेरे। छोटा ऊ हो गया। फिर हम इस व्यंजन की बात करें तो ये र और इसका स्वर छोटा, उसके बाद क्या है, स्वर ही आया है, हमने लिख दिया। इसके बाद क्या है यहाँ, त, ठीक है, और इसका स्वर क्या होगा, अ, क्योंकि इस पे कोई मात्रा नहीं है तो जिस पे कोई मात्रा नहीं उसका स्वर कौन होता है, अ होता है। अब यहाँ पर देखो वो रीजन समझ लो आप कि ऐसे क्यों आया है, कहाँ पे हम मात्रा भी क्यों लगा रहे हैं, आधा स्वर भी अगर आपका मतलब आधा व्यंजन अगर कहीं आता है तो वो क्यों आ गया, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पता चलेंगी। तो जब हमने यहाँ पर एक शब्द बनाया क्या, शुरुआत, और इसमें हमने क्या किया, ये जो हमारा स है व्यंजन, इस व्यंजन को सहारा देने के लिए आया ये स्वर। भाई व्यंजन के साथ कोई भी स्वर आ रहा है वो क्यों आ रहा है, उसको सहारा देने के लिए आ रहा है ना, वो आधा अधूरा है, ठीक, उच्चारण नहीं हो सकता, जो नाम चाहे वो आप रख सकते हैं अब इसको। तो इसने इसको सहारा दिया, ये उच्चारित हो गया किस आवाज में, सु, ठीक है, इस आवाज में उच्चारित हो गया। ये जो व्यंजन है, इस व्यंजन ने इस ऊ, यानी इस ऊ ने इस व्यंजन को सहारा दिया, तो इसका जो उच्चारण था वो क्या हो गया, रू, ठीक है, इसका उच्चारण हो गया। अब हम इस अ की बात करें तो इसको कोई काम नहीं है, इसको कोई यहाँ पे कोई व्यंजन नहीं है इसके साथ, ठीक है, तो ये तो अपने वास्तविक रूप में ही यहाँ रहेगा। अब यहाँ क्यों रहेगा, क्योंकि हमारे इस शब्द में इसका साउंड है, इसलिए रहेगा ये। अब हम इसकी बात करें तो इस त व्यंजन को सहारा दे दिया यहाँ पर इस अ ने, और इसका साउंड यहाँ पर त। तो हम तो शब्द बोलते हैं ना शुरुआत, ठीक है, तो हमें इसकी ज़रूरत पड़ी। अब अगर इससे पहले कोई इसमें किसी व्यंजन का साउंड होता तो इसके साथ व्यंजन होता, लेकिन यहाँ पर साउंड किसका है, स्वतंत्र स्वर का। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा, जब भी कोई मात्रा बनती है, यानी यहाँ पर इस व्यंजन को एक ही स्वर की आवश्यकता है, एक से ज़्यादा की नहीं है, इसलिए इसे दोनों की मात्रा लेने की आवश्यकता नहीं है। एक इसको इसका मिल गया हिस्सेदार और इससे इसको कोई मतलब नहीं, इसी वजह से ये आपका जो है वो स्वतंत्र रूप में आ जाता है, ठीक है। चीज़ें आपको यहाँ पर समझ में आ गई। ध्यान रखिएगा, ये आज की क्लास में आपको इतना इतनी गहराई से पढ़ाने का मेरा मकसद क्या है, ये मकसद ये है कि जब हम लोग संधि पढ़ने चलेंगे, अब आपको यहाँ पर दिखाती हूँ, ये चीज़ समझ में आ गई ना। जैसे हम पढ़ते हैं एक शब्द हमारे सामने आता है अत्यधिक, एक शब्द है हमारा।
अत्यधिक शब्द आता है। जब हम इसकी संधि की बात करते हैं तो ये हमारा बनता है अति प्लस अधिक से बनता है। तो जब हम इसकी संधि करने जाते हैं, अभी तक आपने क्या देखा होगा, अभी आपने ये सिर्फ रट रखा है कि अति प्लस अधिक बराबर अत्यधिक। अगर यहाँ पर मैं इसको थोड़ा, अगर मान लो कोई ऐसा नया शब्द दे दूँ जो आपने इससे पहले ना किया हो या ना रटा हो, तो अपना दिमाग आपका एकदम से गड़बड़ हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना, जब हम लोग संधि पढ़ने चलेंगे तो मैं इस शब्द को पूरी तरह से तोड़ दूंगी। किस तरह से? आपसे कहूँगी इस स्वर को आप बाहर निकाल लो, या आपने स्वर बाहर निकाल लिया, यहाँ पे आपके पास बचेगा क्या, ये बच जाएगा। ठीक है, ये समझ में आ गया ना? कोई ऐसा छात्र है जिसको ये वाली चीज़ ना समझ में आई हो? ध्यान दीजिएगा, अगर आपको ना समझ में आए कोई तो आराम से हाथ उठा देना। मैं कभी आप लोगों को इस बात के लिए नहीं डांटूंगी कि जो मैं यहाँ पढ़ा रही हूँ उसमें अगर आप कुछ पूछ रहे हैं। हाँ, अगर आप ऐसे ही पूछेंगे जैसे अभी अभी हमारे एक छात्र ने पूछा, हम पढ़ रहे थे वर्णमाला, वो पूछ रहा है समास, ऐसी बात में मैं ज़रूर डांट दूंगी। तो जहाँ पे कि ये अगर ना समझ में आए तो आप मुझे रोक सकते हैं उस समय, ठीक है। तो ये हाँ
मैम जो सब इसमें यहाँ पे जो है वो जा रही है जा रहा है तो इसको कैसे करें?
हम्म हाँ हाँ, इसको भी बताती हूँ, रुको पहले ये वाला समझा दूँ फिर दोबारा याद दिलाना, ठीक है। तो ये वाली बात समझ में आ गई। अब अगर हम इसकी बात करें तो इसका पहला जो स्वर है वो अ है, तो हम यहाँ पर इसको भी बाहर निकाल देते हैं। क्यों बाहर निकालते हैं? देखो ये संधि में अभी आपको सारी चीज़ समझ नहीं आएगी, बस थोड़ा एक जस्ट एग्जाम्पल दे रही हूँ। हमारी संधि कहती है कि प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण आपस में जुड़कर किसी वर्ण का जो भी परिवर्तन करते हैं वही फिर संधि में बनता है। तो हमने इसका अंतिम वर्ण निकाल लिया और इसका प्रथम वर्ण निकाल लिया, बाकी जो टुकड़े हैं उनको ऐसे ही रख दिया। अब जब हम इनको आपस में जोड़ते हैं तो संधि का नियम कहता है कि जब किसी ई का मेल किसी भिन्न स्वर से होता है तो ये ई जो है य में परिवर्तित हो जाती है। अभी ये दिमाग मत लगाना क्यों हुआ कैसे हुआ, ये य में परिवर्तित हो गया, ये अ यहाँ पर आ गया, तो यहाँ जो कुछ लिखा था हमने उसको यहाँ उतार लिया, यहाँ जो कुछ लिखा था हमने इसको यहाँ उतार लिया। अब क्या करेंगे, बस जोड़ देंगे, टुकड़े वैसे ही बना लिए जैसे अभी हम पढ़ रहे थे थोड़ी देर पहले। जोड़ दीजिए, इस ये अ इस य को पूरा कर देता है, तो इसके नीचे हल लगा है उसको हटा देगा। अब ये त तो रह गया बेचारा आधा, इसके नीचे तो हल लगा है तो आधा ही रह गया। अब ये क्योंकि आधा है तो इसको सहारा लेना पड़ेगा, और जब ये सहारा लेता है तो इसके पीछे तो कोई स्वर है ही नहीं, तो ये जाएगा व्यंजन के पास, तो व्यंजन इसको सहारा ऐसे देगा ताकि ये स्पष्ट दिखे कि यह अधूरा है। तो ये आधा ऐसे बनता है और ये ऐसे लिख जाएगा, बाकी जुड़ा हुआ शब्द इसको ऐसे लिख, शब्द क्या हो गया, अत्यधिक हो गया।
वर्ण विच्छेद अगर आपने ये यहाँ पर सीख लिया तो आपको ये बहुत मदद करेगा जब आप संधि पढ़ेंगे तब। वर्ण विच्छेद आप MPSI की तैयारी कर रहे हैं तो तीन से चार नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, अलग से आता है स्पष्ट रूप से। अब आपके UPSI में भी आने लगा है क्योंकि पिछले साल उसने क्वेश्चन दे दिया, तो इसलिए भी सीखना जरूरी है। जैसे मान लो आपको शब्द दे देता है, ये एग्जाम में पूछा गया है, बहुव्रीहि शब्द का वर्ण विच्छेद करिए। अभी करेंगे? करिए जरा, चेक कर लेना, मैं यहीं लिख दूंगी। देखो कि आप लोग कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। अच्छा, आप में से कोई ऐसा भी छात्र है जिसको ये समझ में ना आया हो, मैडम अभी हमको यही समझ में नहीं आया वर्ण विच्छेद है क्या, पहले हमें यही बता दो। चलो, आपको और कोई है स्पष्ट रूप से बताना। देखो ध्यान दो यहाँ पर पहले, जैसे मान लो मैंने शब्द लिखा भारत, ठीक है, अगर मैं कहूँ भारत शब्द का वर्ण विच्छेद करो तो आपको क्या करना है, इसको इसके व्यंजन और स्वर को अलग-अलग करके लिखना है। तो इसका पहला व्यंजन क्या है, भ है, और इसमें स्वर क्या है, आ है, ठीक है। फिर इसका व्यंजन क्या है, र है, फिर इसका स्वर क्या है, अ, तो इसका स्वर लिख दिया। फिर व्यंजन क्या है, त, फिर इसका स्वर क्या है, अ। तो इसको कहते हैं वर्ण विच्छेद, ठीक है, इसको कहते हैं वर्ण विच्छेद। कई बार बहुत सारे छात्र बोलते हैं इस शब्द का संधि विच्छेद कर दो। संधि विच्छेद वो होता है जो अभी किया था हमने जब, ठीक है। अगर अत्यधिक शब्द में से संधि विच्छेद करें तो अति प्लस अधिक होता है, लेकिन संधि विच्छेद और वर्ण विच्छेद दोनों में अंतर है। वर्ण विच्छेद होता है ये, तो आप करके देखो। और जिनका पेन ना चले तो भाई चलाना जरूर, चलाना जरूर पेन, क्योंकि आप लोग पेन चलाओगे। अब मैं देख नहीं रही, सच्ची बता रही हूँ, मैं आज आपको देख नहीं रही, आज नहीं देखूंगी, जिस दिन कभी मन कर जाएगा उस दिन देख लूंगी, यानी जब आपको दो महीने पढ़ा लूंगी ना उसके बाद, ठीक है, तब ये कह रहा हूँ मन में, तब ठीक है मैडम, तब तो मैं निकल लूंगा <laughs> दो महीने बाद। हो गया। देखो चेक कर लेना आप लोग, आपसे कहीं गलती तो नहीं हुई। तरीका बताती हूँ आपको, गलती कभी नहीं होगी। टुकड़े टुकड़े देखो, एक डायलॉग आप बहुत बार सुनेंगे, जो चीज़ आपको परेशान करे, समझ में ना आए, टुकड़ों में तोड़ दो उसको, बिल्कुल तोड़ दो, ठीक है।
इतना सा टुकड़ा निकाल लो बाहर, इसमें क्या है? तो आपको पता चला ये है व्यंजन और कोई मात्रा नहीं है तो अ की मात्रा, ठीक है। अब इतना सा टुकड़ा निकाल लो, ये है व्यंजन, और ध्यान रखिएगा जब भी आप इसको व्यंजन देंगे तो हल लगाना जरूर है इसके नीचे, तभी व्यंजन बनेगा। अगर मान लो इसका आपने ये हल हटा दिया यहाँ पर, ये नीचे से, तो इसमें अब आ शामिल हो गया है, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, इसे व्यंजन रूप देने के लिए ये कंपलसरी है, ठीक। अब मात्रा इस पर क्या लगी है? छोटे ऊ की, तो लिख लीजिए। अब इसके बाद इतना देखिए, यहाँ आपको परेशानी हो रही होगी, तो ध्यान रखिएगा आज से हमारी जो छठी या सातवीं क्लास होगी उसमें हम इन सब का समाधान निकाल लेंगे जो ये प्रॉब्लम है। अभी समझ लीजिए इसमें आपका पहले व्यंजन है व, और व के बाद इसमें व्यंजन है र, क्योंकि व में कोई स्वर नहीं है तो इसलिए र इसको सहारा देने आया नीचे। अब मात्रा क्या लगी है? बड़ी ई की, तो बड़ी ई आ जाएगी। अब इसके बाद इस टुकड़े को निकाल लेंगे। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे बड़ी गलती होती है, हमारे छात्र सोचते हैं यहाँ पहले ई आई है और तो पहले ई लिख देते हैं और फिर बाद में ह। तो याद रखिएगा स्वर कभी भी अकेला आगे नहीं आता, और अगर अकेला आएगा तो वो अपने वास्तविक रूप में आएगा, मात्रिक रूप में नहीं। अगर वो मात्रिक रूप में आया है तो वो उस व्यंजन के पीछे ही होगा, ठीक है। तो यहाँ मात्रिक रूप में आया है, इसका मतलब ये ह व्यंजन के पीछे है, तो पहले आ गया इसका व्यंजन ह और फिर इसकी मात्रा, ठीक है। इस तरह से ये आपका वर्ण विच्छेद होता है, ये तरीका है। तो आज हम लोगों ने क्या देखा, क्या सीखा? आज हम लोगों ने सीखा कि वर्णमाला किसे कहते हैं, वर्णों के व्यवस्थित क्रम को कहते हैं। एक नंबर की आती है ये परिभाषा, हर बार आती है। फिर हमने सीखा वर्ण का दूसरा रूप ध्वनि, ठीक है, और ध्वनि का लिखित रूप वर्ण, और वर्ण का मौखिक रूप ध्वनि, ठीक है, दोनों आ गए और इसमें आपका अलग बदल के आता रहता है क्वेश्चन। इसके बाद हमने देखा लिपि चिन्ह। लिपि चिन्ह की बात हुई थी, तो लिपि चिन्ह किसको कहते हैं? वर्ण को ही लिपि चिन्ह कहते हैं। इसके बाद हमने पढ़ा कि हमारी जो लिपि है हिंदी भाषा की, वो कौन सी लिपि है? देवनागरी। देवनागरी लिपि एक वैज्ञानिक लिपि है, ठीक है, वैज्ञानिक लिपि ये माना जाता है। ये भी प्रश्न आपसे पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन सी लिपि वैज्ञानिक लिपि है जो हिंदी भाषा की लिपि है, तो ऐसे करके आपको प्रश्न दिया जा सकता है। वो प्रश्न कैसे भी घुमाए, आपको उसके चक्रव्यूह से बाहर निकलना है ना।
उसके बाद हमने पढ़ा स्वर और व्यंजन के बारे में। वर्ण हमारे दो प्रकार के, स्वर और व्यंजन। स्वर में हमने पढ़ा जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है, इनकी कुल संख्या तेरह होती है और स्वर की संख्या ग्यारह होती है। दो किस में निकाला? अयोगवाह के रूप में। अयोगवाह के रूप में उन्हें बाहर क्यों निकाला? क्योंकि उनमें स्वर और व्यंजन दोनों के गुण पाए जाते हैं, इसलिए उन्हें हम स्वर की श्रेणी से बाहर रखते हैं। और फिर उसके बाद हमने स्वर की मात्राएं पढ़ी, कितने प्रकार की होती हैं, और वर्ण विच्छेद करने की हमने थोड़ी सी कोशिश करी कि वर्ण विच्छेद सीखना है। वर्ण विच्छेद हमारा लगभग मतलब हर दिन की क्लास में आपका इसी तरह से चलेगा और ये आपको सीखना है तब तक जब तक आपकी वर्तनी होगी। ठीक है, तो फिर आज की क्लास हम यहीं तक करेंगे और कल की क्लास हमारी इससे आगे चलेगी। ठीक है, बाकी ऑनलाइन के छात्र तो आप लोगों का कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। स्क्रीन पे जो आपको नंबर दिया है उस नंबर पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं।